नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है, हमारे धार्मिक ग्रंथों के चैनल अठरा ही पुराण उपर, दोस्तों हमरे सनातन धर्म के मुख्य रूप से अठारा पुराण है, जिनमें मनुष्य जीवन को सफल और आसान बनाने के बारे में बताया गया है, किन्तु आज के इस म प्रिय दर्शकों, सनातन हिंदू धर्म में गरूर पुराण ग्रंथ का विशेश महत्व है, गरूर पुराण 18 महा पुराणों में एक ऐसा ग्रंथ है, जिसमें भगवान श्री हरी विश्नु द्वारा जीवन, मृत्यू, स्वर्ग, नरक और पापुन्य के कर्मों को विस् गरूर पुराण में ऐसे पांच लोगों के बारे में बताया गया है, जिनके घर पर आपको कभी भी भोजन नहीं करना चाहिए, इस ग्रंथ के आचारखंड के अनुसार कुछ लोगों के घर पर भूल कर भी भोजन नहीं करना चाहिए, यदि आप इनके घर पर भोजन करें तो आप भी पाप के भोगी बनेंगे और आपके पुन्य नस्थ होकर आपको नरक का कश्ट भी जेलना पड़ सकता है तो चलिए जान लेतें वो कौन से लोग है जिनके घर पर भोजन न करने का आदेश हमें हमारे धर्म ग्रंथ देते हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले कृप्या चैनल को सस्क्राइब अवश्य करें ताकि हमें प्रेणा मिलें और हम अधिक जानकारी आप लाएं सबसे पहला व्यक्ती है रोगी व्यक्ती के घर पर कभी भोजन न करें ऐसा इसलिए क्योंकि रोगी व्यक्ती स्वयन शारिरिक परेशानियों से ग्रसित रहता है ऐसे में इनके घर पर भोजन कर आप इनहें और कश्ट दे सकते हैं इसलिए रोगी व्यक्ती के घर जब भी कोई उनका हाल पूछने जाता है तो खाली हाथ नहीं जाता बलकि उनके लिए फल या खाने पीने की चीजे साथ ले कर जाता है साथ ही कभी कभी कुछ बीमारिया फैलने की भी आशंका हो सकती है दूसरा व्यक्ती है क्रोधी व्यक्ती के घर गरूर पुरान के अनुसार क्रोधी व्यक्ती के घर भोजन करने से आपके अंदर भी नकारात मकता की उर्जा आती है ऐसा व्यक्ती जो बात-बात पर क्रोधित होता हो और दूसरों का अनादर करता हो उनके घर पर कभी भी भोजन नहीं करना चाहिए इनके घर के भोजन में क्रोध से भरी उर्जा हमेशा संचार करती है कभी गलती से इनके साथ भोजन न करें तीसरा है साहुकार गरुर पुरान की माने तो साहुकार या सूधखोर व्यक्ती के घर भोजन नहीं करना चाहिए इसके पीछे का कारण यह है कि ये लोग दूसरों की मजबूरी या परेशानी का फाइदा उठाते हैं और उनके कठिन परिस्थिती को धन कमाने का साधन बनाते हैं असहाय और जरूरत मंद लोगों को साहुकार से मदद तो मिल जाती है लेकिन इसके बदले उन्हें मोटा ब्याज भी चुकाना पड़ता है ये साहुकार लोग बहुत ही निर्गई होते हैं और अपने केवल अपने स्वार्थ के बारे में ही सोचते हैं लोग दुखी मन और कठिन महंत के बाद ही साहुकार का पैसा चुका पाते हैं इसलिए ऐसे लोगों के घर भोजन न करें जिनके घर पर दूसरों की तकलीफ से कमाय धन से भोजन बनता हो चौथा व्यक्ति है किन्नर किन्नर को भोजन कराने या दान देना बहुत पुन्य होता है हमेशा इनको दान देना चाहिए जिससे आपको पुन्य भी मिलेगा और मा लक्ष्मी की कृपा भी आप पर बनी रहती है लेकिन इनके घर कभी भोजन नहीं करना चाहिए इसका कारण यह है किन्नर कई तरह के लोगों से पैसा मांगते हैं जिनमें अच्छे, बुरे और कई प्रकार के लोग होते हैं और उनकी कमाई केवल उनहीं की एक मात्र उपजीविका का साधन है हो सकता है कि आपको परोसा भोजन किसी के बुरी कमाई का हो और आप भी उस पाप की भागीदार बन जाए इसलिए इनके घर पर भोजन करने की मना ही होती है पांच वा है चोर या डाकू के घर अपराधिक कामों से जुड़े लोगों के घर भोजन नहीं करना चाहिए और ना ही ऐसे लोगों से संबंध रखने चाहिए गरूर पुरान के अनुसार चोर, बदमाश, डाकूक, लुटेरे और अपराधी गलत तरीके से धन अरजित करते हैं इसलिए इनके कमाए धन से भोजन नहीं करना चाहिए अगर आप फिर भोजन करते हैं तो उनके सारे महापापों में बराबर के भागीदार बन जाते हैं आपकी एक छोटी सी गलती आपके पुने कर्मों को नस्ट करती है इसलिए कभी भी भूल कर भी इन पांच प्रकार के लोगों के घर पर भोजन नहीं करना चाहिए तो दोस्तों उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सस्क्राइब करना न भूलिए साथ ही कॉमेंट में जय श्री कृष्न अवश्य लिखें आप सभी का धन्यवाद